नमस्कार, Kahani Sangrah में हमारे सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। दर्शकों, आज हम आपको पाप मोचनी एकादशी पूजा, व्रत तथा उसके विधि विधान के विषय में बताएंगे। हम आपको बताएं, इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। दर्शकों, यह व्रत चैत मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी को किया जाता है। भगवान श्री कृष्ण को ekadashivrath सभी व्रतों में अधिक प्रिय है। इस दिन भगवान श्री कृष्ण की पूजा करने से मनुष्य के सभी पाप नष्ट हो जाते हैं, इसलिए इसे पाप मोचनी एकादशी कहते हैं। इस दिन सुबह सूर्य उदय से पहले नहा धोकर भगवान श्री कृष्ण के सामने व्रत का संकल्प लें। एक हाथ में थोड़ा सा गंगाजल लेकर भगवान श्री विष्णु जी के समक्ष खड़े होकर प्रार्थना करें, प्रभु मेरे व्रत को पूर्ण करने में मेरी सहायता करें। bagwanvishnu की धूप दीप कपूर से आरती करें। bagwanvishnu को पुष्प अर्पित करें। इस व्रत में फलाहार ही करें। दूसरे दिन नहा धोकर bagwanvishnu का पूजन कर ब्राह्मण को भोजन कराएं और अपनी सामर्थ्य के अनुसार दक्षिणा देकर विदा करें और स्वयं भोजन करें। इस व्रत को करने से हमारे सभी पाप नष्ट होकर हमें विष्णु लोक की प्राप्ति होती है। प्राचीन काल में चित्ररथ नामक एक अति रमणीक स्थान था। इस वन में devrajindra गंधर्व कन्याओं और देवताओं के साथ स्वच्छंद विहार क्रीड़ा करते थे। मेधावी ऋषि भी इसी वन में tapashya करते थे। devrajindra ने ऋषि की tapashya भंग करने के उद्देश्य से मंजघोषा नामक एक अप्सरा को भेजा। युवा अवस्था वाले ऋषि को अपने हाव भाव नृत्य से मंजघोषा ने अपने वश में कर लिया। इस प्रकार ऋषि अप्सरा पर मोहित होकर उसके साथ रति क्रीड़ा करते हुए अपने जीवन के सैतालीस वर्ष बीत गए। एक दिन जब मंजघोषा ने ऋषि से स्वर्ग जाने की आज्ञा मांगी, तब ऋषि को अपनी गलती का बोध हुआ। मैंने जीवन के महत्वपूर्ण क्षण यूं ही नष्ट कर दिए। ऋषि ने अपने को रसातल में पहुंचाने का एकमात्र कारण अप्सरा मंजघोषा को ही जाना। उन्होंने उसे पिशाचनी होने का srap दे दिया। srap को सुनकर मंजघोषा ने कांपते हुए ऋषि से इसकी मुक्ति का उपाय पूछा तो ऋषि ने papmochaniekadashi व्रत बताया और कहा, यदि तुम विधि विधान से इसका पूजन करोगी तो तुम्हारे सभी पाप नष्ट होकर srap से मुक्ति मिल जाएगी। यह कहकर ऋषि अपने पिता ऋषि चैमन के पास चले गए और अपने पिता से संपूर्ण वृतांत कहा। यह सुनकर उनके पिता ने उनकी घोर निंदा की और कहा, यदि तुम पाप से मुक्ति चाहते हो तो आप पाप मोचनी एकादशी का व्रत करो। मेधावी ऋषि ने अपने पिता की आज्ञा का पालन करते हुए नियम संयम से पाप मोचनी एकादशी का व्रत किया। इस व्रत के प्रभाव से मंजघोषा ने पिशाचिनी योनि से मुक्ति प्राप्त की और मेधावी ऋषि ने पाप से मुक्ति प्राप्त की। दर्शकों, ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें।